टीवी सच साहस सरोकार आरत ने लौंच किया पहला प्राइवेट रोकेट विक्रमेश सतीस धवन अंतरक्ष केंडरे से भरी उडान कॉंग्रेस के पूर्वदक्ष राहूल गांधी को बम से उडाने की मिली धमकी पुलिस प्रशासन हुआ एलर्ड सीयम धामी एक दिवसी ब्रहमण पर पहुचे कुमाउन प्राकृतिच गिस्ता के तहत मिटी का लेप लगा करकर आया उप्चार राहूल गांधी के वीर सावर कर पर जारी बयान पर सिफशेना नेता संजर राउत ने जाहिर की कड़ी निन्दा 12 जोड़ो यात्रा में शामिल हुए महात्मा गांधी के प्रापोत्र तुशार गांधी राहूल गांधी के साथ करेंगे पद्यात्रा प्राइम टीवी शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों के साथ आगरा के खेरा गड़ सामुदाइक स्वास्ते केंद्र खेरा गड़ पर प्रसूता को ट्रेक्टर ट्रॉली से लिटा कर लाने का मामला सामने आया है जिसका बीडियो भी वाइरल हो रहा है वहीं इस मामले को देखते हुए स्वास्त विभाग पर सवालिया निशान उठ रहे हैं कारी के मुताबिक महिला घंटो दर्ध से तडपती रही पर अस्पताल प्रशासन की तरफ से एम्बूलेंस नहीं मुहया कराई गई तरफ से बड़ी लापरवाही देखने को मिली है प्रसूता को ट्रेक्टर ट्रॉली से ले जाने का मामला सामने आया है प्रिसूता को इस्ट्रेचा नहीं मिला जिसका वीडियो भी सामने आया है तस्वीरों में आप देख सकते हैं खाटिया पर ले जाते हुए परजन नजर आ रहे हैं इस खबर पर जादा जानकारे के लिए हमारे समभाद आता है जिशान हम से जुड़ेंगे जिशान अस्पताल प्रिशासन की बड़ी लापरवाही सामने आई है प्रिसूता को ट्रेक्टर ट्रॉली पर ले जाते नजर आ रहे हैं क्या कुछ पूरा मामला है मैं आपको बढ़ा दूँ अत्तर पर्धेश के मुख्यमंतरी योगी आधेतिनात सुवस्त विवाग को ले कर कई पिरियाज भी कर रहा हैं sुवस्त विवाग को अलट कर रहा हैं कहीं नहीं अगर हम बात कर रहे हैं तो सुवस्त विववाग के अधीकारी जो मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ के पिरियास हैं उन पर पलीता लगाते नजर आ रहे हैं ताजा मामला आगरा के खेरागर समूदाई केंदर का है जहां पर एक महीला दर्द से तडपती रही और हॉस्पीटल पिरसासन आखे मूंदे बैटा रहा हाला के मैं आपको बता दूँ वहाँ पर जो ऑस्पीटल पिरसासन की बड़ी लपरवाई जो आई के जो महीला दर्द से तडप रही थी वहाँ पर स्टेशर की बिवस्ता नहीं की गई हाला के जो परिबार जन थे उन लोगों ने खटिया पर बैठा लप उसको लेटाया और नीजी अस्पीटल में लेकर गए अगर मैं आपको बता दूँ के जो ऑस्पीटल पिरसासन है जो महीला दर्द से तडप रही थी उसको एम्बूलेंस भी मोहिया नहीं कराई तो जो परिबार जन थे जो गिरामिल शेतर के निवासी थे वो महीला को तडप दूआ देख अपनी खटिया पर लेटा कर और ट्रेक्टर ट्रॉली में ही लेकर गए इसको बाद साब तोर से कह सकते हैं कि सौस्थ विबाग के जो पिरसासन है उस पर कई सवालिया निसान भी खड़े हो रहे हैं जी जेशान तंबाम सवाल उठ रहे हैं इस पूरे मामले पर क्या कुछ एक्षन लिया गया है देखें बिल्कुल मैं आपको बता दूँ जो आगरा सीएवो हैं डॉक्टर अरुन स्रीबास्ताप अरुन स्रीबास्ताप का कहना है कि इस मामले में संग्यान लिया गया है और जान के बाद जो ऑस्पिटल पिरसासन की कारवाई हुई है जो लापरवाई की गई है उस पर कहीं न कहीं कह सकते हैं कि कारवाई भी की जाएगी जो आरुन स्रीबास्ताप का कहना है धनिवाज इशान तमाम जानकारियों के लिए खबर लखनव से है जहां विदुद विभाग कर्मचारी मोर्चा संगठन उतरप्रदेश की तरफ से 43 वा महा अधिवेशन का आयोजन संपन हुआ कार्टर में मुखाती थी जल मंत्री स्वतंतर देव उपस्थित रहे स्वतंतर देव सिंग ने संगठन की मांगो को मुख्र मंत्री से मिलकर जल्द पूरा कराने का आश्वा संदिया कि मन्यमंत्री जी से और प्रमुष सकी से यह चेलन से एक बार चर्चा करें कि उससे समस्ट्राइब अब यह चाहिए जरूरी है पिजली की चोड़ी पर अल्पूस लगे और अलेक्ट्रिफिकेशन हंड़र परसेंट हो केरल जैसा है खबर बुलंद शेहर से है जहां जल निकासी की उचित विवस्ता ना होने के कारण इस्थानी जनताओ छात्रों को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है तो ही जल भराओं से मच्छर जनित संक्रिमित विमारी पन अपने का खत्रा बढ़ रहा है ग्रामिडों ने बताया कि प्रशासन से सिकायत की है पर अभी तक कोई कारवाई नहीं हुई है खबर हरदोई से है जहां प्राइवेट बस के ड्राइवर और कंडेक्टर के बीच रुपए की लेंदेन को लेकर मामूली बिवात के बाद जम कर मारपीट हुई इस्थानी लोगों ने बीच बचाओ कर जगड़े को शान कराया मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है चंदॉली में शहाब गंज के प्रात्मिक स्वासकेंद्र में चिकिसक और कर्मचारियों की लापरवाही सामने आई है बता दे कि अस्पताल में बेड पर आराम फर्मा रहे कुट्टो का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस मामले को लेकर चिकिसक और कर्मचारी अंजान बने हुए हैं इतना ही नहीं अस्पताल से चिकिसक और कर्मचारी अक्सर गायव रहते हैं प्रताब गड में नगर कोतवाली के विकास भवन के पास प्रोपरिटी डीलर की गोली मार कर हत्या कर दी गई बता दें कि घात लगाए बैठे कार सवार बदमाशों ने ताबर तोड फाइरिंग करते हुए प्रोपरिटी डीलर की हत्या कर दी वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भीजा जानकारी के मुताबिक जमीनी बिवाद में हर्त्या की आश्रंग का जताई जा रही है पर जा रहे थे, विकाज भूंच से निकले, लगभा के दो करूंचर दू गये थे, मौट था, मन्दा मौट था वहीं एक बाइक, कार खड़ी थी महरून के लगकी और उसी को हम प्रास के जैसे घूमें, रास्ता वहां कम प्रियागराज में कीड गंज थाना शेतर के परेड ग्राउंड में पुलिस और बदमाशों के बीश मुद्भेड हुई है जानकारी के मुताबिक पुलिस की तरफ से की गई कारवाई से दो बदमाश घायल हुए है पुलिस टीम ने दोड़ कर गिरफतार किया बतारे घायल बदमाशों को इलाज के लिए स्पताल भेजा गया बड़ बड़ा गए और बाइक वहीं पर गिराकर पुलिस पर पायरिंग करने लगे जावबी कारवे करते हुए पुलिस में तवारा भी पायरिंग की गई कानपुर में निकाय चुनाओं के नजदीक आते ही महापौर से लेकर पारशक तक मैदान में आ गए वहीं इससे पूरे कार्याले में इलाके में विकास के नाम पर कोई काम नहीं हुआ जानकारी के मताबिक इलाके में पारशदी के कार्याले के बाट 82 का बहुत बुरा हाल है साफ सफाई के नाम पर जीरो था बतादिकी छेतरी लोगों का कहना है कि विधायक महापौर पार्शन इस मामने की शिकायत करने पर भी नहीं सुनते थे और नाही नगर निगम की अधिकारी और स्वास्द विभा की तरफ से साफ सफाई के लिए ठोस कदम उठाया गया है सिर्फ कानपूर काक जो पर ही ग्रीन और स्मार्ट सिटी दिख रहा है उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही देज़ुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी प्राइम पुष्पर